नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 13 सितंबर 2021 सोमवार का दिन है और भाद्रपद शुक्ल पक्ष आज सप्तमी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज अनुराधा है और अभिजीत मुहूर्त की अगर बात करें तो दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा। आज के सूर्योदय सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पे और चंद्रमा की जो स्थिति होगी वो वृश्चिक राशि पे होगी। आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन दोपहर एक बजकर दस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज बड़ा चमत्कार होगा, क्योंकि आज आपके करियर में काफ़ी सुधार होने के योग बन रहे हैं। बिजनेस व्यापार में भी बड़े धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। करियर में आज आपको उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे। आपके जो वरिष्ठ अधिकारी होंगे मिथुन राशि के को पूरा पूरा उनका समर्थन और सपोर्ट मिलेगा, जिसके कारण आज आपके करियर में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। कुछ इंपॉर्टेंट कार्य जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग थे मिथुन राशि के वो कार्य पूरे होंगे। करियर में वरिष्ठ अधिकारियों का जो आपके यानी कि जो उच्च लेवल के जो अधिकारी हैं उनका सहयोग प्राप्त होगा। आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद कर सकते हैं। किसी बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है जॉब के लिए, अगर आपने पहले से ट्राई किया था, अप्लाई किया था, किया था तो। मिथुन राशि के को आज यात्राएं करनी पड़ सकती है। करियर से संबंधित कोई महत्वपूर्ण यात्राएं जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेंगे, लेकिन अपनी कीमती चीज़ का देखरेख और उसे संभाल कर रखने की जरूरत है, कहीं चोरी होने का डर भी बना रहेगा। मिथुन राशि के को बिजनेस व्यापार में भी बड़े धन लाभ के योग बन रहे हैं। आज आपको धन को लेकर यानी चिंताएं दूर होंगी, जो अभी तक आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था मिथुन राशि को धन को लेकर, वो चिंताएं दूर होंगी और बड़ा चमत्कार आपको देखने को मिलेगा। यानी रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही लॉटरी सट्टा से अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट कोई डील फाइनल होगी जो अभी तक आपको नहीं मिल पा रही थी, उस डील से आपको आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, आपके वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। मिथुन राशि को आज रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। रुके हुए फंसे हुए धन के प्राप्त होने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। एक्स्ट्रा धन लाभ के योग बन रहे हैं। अगर आप पहले से कहीं निवेश किया हुआ है तो इससे आपको बेहतर धन लाभ की प्राप्ति होगी। कुल मिला के कहा जाए तो ये आपके लिए काफ़ी लाभदायक स्थितियाँ रहने वाली, कई प्रकार के महत्वपूर्ण लाभ मिलने वाले हैं। मिथुन राशि के जातकों, अगर आपने शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में पहले से निवेश किया हुआ है या फिर जमीन प्रॉपर्टी में तो लाभ होगा। जमीन प्रॉपर्टी की खरीदारी कर सकते हैं। नए व्यापार बिजनेस का आप निवेश करते हैं या फिर नए बिजनेस व्यापार में निवेश करेंगे तो उसमें लाभ होगा और पुराने बिजनेस व्यापार में भी अच्छा खासा धन लाभ होने के योग बन रहे हैं।
मिथुन राशि के जातकों, आज धन को लेकर चिंताएं दूर होंगी। घर परिवार का माहौल काफ़ी अच्छा रहेगा। घर परिवार के सभी सदस्यों के साथ ए, एकजुट होकर और उनके साथ एंजॉय करते हुए वक्त बिताते नजर आएंगे। बड़े बुजुर्गों का सहयोग प्राप्त होगा मिथुन राशि के जातकों और आपके माता पिता का सपोर्ट मिलेगा। और पिताजी के सपोर्ट से आज आपको धन की प्राप्ति होगी और आपके घर में कोई शुभ मंगल कार्य हो सकता है। मिथुन राशि के जातकों, आपके घर में धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। धर्म कर्म से संबंधित कार्य भी पूरा करते नजर आएंगे। यानी कि आपके घर में काफ़ी खुशियों का संचार देखने को मिलेगा। बड़े भाई बहनों का प्यार और उनका सहयोग प्राप्त होगा। छोटे भाई बहनों के साथ मिलजुल कर कुछ काम करते नजर आएंगे। साथ ही आपके घरेलू जीवन में जो पहले कुछ अनबन थी या पैतृक संपत्ति को लेकर विवाद चल रहा था, वह सब चीज़ें आज बिल्कुल समाप्त होती नजर आएगी। आज आपको बैंकिंग के क्षेत्र से भी बड़े धन लाभ होने के योग बन रहे हैं, यानी कि लोन वगैरह मंजूर हो सकता है मिथुन राशि के जातकों, जिसके कारण आज के दिन आपके लिए काफ़ी उत्तम रहने वाला है। मिथुन राशि के जातकों, आज आपके पुराने मित्रों से सहयोग प्राप्त होगा। पुराने मित्र आपके कार्य क्षेत्र में पूरी हेल्प मदद कर सकते हैं, जिससे आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं मिथुन राशि के जातकों। विदेश से आपको धन लाभ हो सकता है। बड़ी कंपनियों से ऑफर आ सकते हैं। विदेशी कंपनी से जुड़ने का मौका मिलेगा। वहाँ पर बिजनेस व्यापार करने का महत्वपूर्ण मौका मिलेगा और कोई महत्वपूर्ण यानी कि काम जो करियर से संबंधित, बिजनेस व्यापार से संबंधित रुका हुआ था वो पूरा होगा। आज आपके स्वास्थ्य की बात करें तो मिथुन राशि के स्वास्थ्य आपका हालांकि थोड़ा सा ध्यान देना होगा। बाहरी खान पीन की चीज़ों से आपको परहेज करना होगा। बाहर की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं पिएं। तैलीय चीज़ों से आपको दूरी बनाए रखना है मिथुन राशि के जातकों। और कोशिश करें कुछ गुप्त शत्रुओं से भी आपके कामों में रुकावट अगर पैदा करने की कोशिश करें, थोड़ी सी आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत होगी। मिथुन राशि के जातकों, आज आप अपने पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखिए। जितना ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करेंगे मिथुन राशि के जातकों, उतना आपके लिए लाभदायक रहेगा। पढ़ाई लिखाई पर अगर आप फोकस करते हैं या फिर आप ध्यान देकर कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं या फिर किसी इंटरव्यू अगर कहीं देने जाना है नौकरी से संबंधित या फिर किसी कार्य में, तो उसमें आपको मन लगा के ध्यान दे के उसको अपने लक्ष्य को यानी एकाग्रचित करके कोशिश करनी होगी, मेहनत करनी होगी, तभी आपको सफलताएं आज के दिन मिलेगी। यानी मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन घूमने फिरने से आज आपको बचना होगा। मिथुन राशि को अगर दाम्पत्य जीवन साथी की बात करें तो जीवन साथी आपको यानी पूरा सपोर्ट करेंगे और पूरा समर्थन मिलेगा मिथुन राशि के आपको आज के दिन। जीवन साथी के सहयोग से आपको धन लाभ की प्राप्ति भी होगी और संतान के रूप में बड़े चमत्कार देखने को मिलेंगे। यानी संतान संबंधी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, संतान की समस्याएं दूर होंगी। और अभी अभी तक अगर किसी प्रकार की आपको कोई दिक्कतें चल रही थी तो मिथुन राशि के वो सारी दिक्कतें दूर होंगी। आपके संतान की तरक्की से, संतान की कामयाबी से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। यानी कि संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की कामयाबी से आपका मान सम्मान बढ़ेगा, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा।
मिथुन राशि को जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा, कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जो आप दोनों के बीच दूरियां थी वो दूरियां मिटेंगी और एक दूसरे के प्रति नज़दीकियां बढ़ेंगी, एक दूसरे के प्रति भरोसा और विश्वास बढ़ेगा, आपस में प्रेम बढ़ेगा और इस प्रेम को और भी ज़्यादा प्रगाढ़ता लाने की कोशिश करेंगे। एक दूसरे को कुछ गिफ्ट और उपहार देने की कोशिश करेंगे। शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, यानी कपड़े वगैरह खरीद सकते हैं या फिर ज्वेलरी से संबंधित कोई महंगी चीज़ें अपने पार्टनर यानी अपने जीवन साथी को गिफ्ट के रूप में दे सकते हैं। अगर हम बात करें लव पार्टनर की तो लव लाइफ भी बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर के साथ आप घूमने फिरने का यानी समय निकालते हुए नजर आएंगे, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताते नजर आएंगे मिथुन राशि के आपको। उनके साथ ढेर सारी मीठी मीठी बातें हो सकती हैं, जो दूरियां थी वो खत्म होंगी और कुछ नज़दीकियां बढ़ेंगी। साथ ही तीसरे पक्ष को दखल अंदाजी ना करने दें, वरना विवाद बढ़ सकता है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर कोशिश करनी होगी और तुरंत प्रतिक्रिया देने की कोशिश करनी होगी। और यहाँ पर मिथुन राशि के को अपने पार्टनर को कुछ तोहफे के रूप में दे सकते हैं, पार्टी वगैरह में शामिल हो सकते हैं, उनके साथ कुछ एंजॉय करेंगे, घूमने फिरने का मन बना सकते हैं। तो घूमने फिरने से थोड़ा सा आपको परहेज करना होगा, स्वास्थ्य का ध्यान देना होगा, मौसमी परेशानियां कुछ हो सकती है, थोड़ा सा ध्यान देना होगा। और यहाँ पर देखिए आपके घर में जो सिंगल हैं, जो अविवाहित हैं, उनके जीवन में किसी नए दोस्त की दस्तक हो सकती है, जो कि आपके लिए काफ़ी खुशियों से भरा रहने वाला है। उनका अकेलापन दूर होता हुआ नजर आएगा मिथुन राशि के आपको। और राजनीति से जुड़े हुए हैं तो राजनीति में लाभ होगा, बड़े पद मिल सकते हैं, बड़ी जवाबदारियां, जिम्मेदारियां मिल सकती है। घर परिवार के सुख सुविधाओं में भी मिथुन राशि के आज के दिन आप कुछ ज़रूरत की चीज़ें ला सकते हैं, यानी खर्च तो बढ़ेंगे, इनकम के स्रोत तो बढ़ेंगे, लेकिन खर्च भी आपके ज़बरदस्त रहने वाले हैं। इनकम के साथ साथ खर्च जब बढ़ेंगे, थोड़ी सी यहाँ पर आपको ध्यान देकर चलने की आवश्यकता होगी, धन, धन को संचय करने की आवश्यकता होगी। मिथुन राशि को आज आप घर के सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। आज आप घर के उन चीज़ों को लाने की कोशिश करेंगे जो काफ़ी दिनों से आप नहीं ला पा रहे थे, किसी कारण बस यानी परेशानियों का सामना करना पड़ा था उन सामान से, तो उसकी भरपाई करेंगे। तो बिजनेस व्यापार में और करियर में धन लाभ होगा और आपको धन के साथ साथ आपके जो कई पेंडिंग काम थे, जो रुके काम थे मिथुन राशि के, तो वो पूरे होंगे आज के दिन। तो आज आपका मिथुन राशि के तो शुभ रंग रहेगा यहाँ पर हरा भाग, साथ निभा आपका तकरीबन एट्टी परसेंट। दोस्तों जाते तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।